गुरुवार की दोपहर एक बजे झांसी में हुए असद एनकाउंटर के बाद से कई सवाल हैं जो उठने लगे हैं, जिनका जवाब ढूँढने की कोशिश यूपी पुलिस और एसटीएफ कर रही है। हम इस समय उस थाने में खड़े जिस थाना क्षेत्र में पूरी घटना हुई है। झांसी का बड़ागांव थाना है जहां हम लोग खड़े हुए। झांसी के बड़ागांव थाने का पिछला इलाका है जहां पर आमतौर पर जो गाड़ियां एक्सीडेंट होता है या किसी जुर्म में इन्वॉल्व होती हैं उनको ला के यहाँ पे रखा जाता है और ये एक पूरा इलाका है और यहीं पर वो बाइक रखी गई है, वो महत्वपूर्ण बाइक जिस पर कहा जा रहा है कि असद और गुलाम बैठकर भाग रहे थे। ये वो बाइक है, बजाज डिस्कवर बाइक है जो यहाँ पे खड़ी है, आप देख सकते हैं वो बाइक है। और ये बाइक बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि कहा गया है कि इसी बाइक से वो भाग रहे थे और जब भाग जो एफआईआर दर्ज कराई गई है डीएसपी नवेंदु के हवाले से, उसमें कहा गया है कि वो जब भाग रहे थे तो कच्ची सड़क पर इस बा-, ये बाइक अपने राइट साइड को गिर गई और इसकी वजह से यहाँ पे देखिए कि ये जो ये आप देख सकते हैं ये टूटा हुआ है, राइट साइड का पूरा शीशा टूटा हुआ है। ये भी माना जा रहा है कि इसी वजह टूट गया था क्योंकि यहाँ पे बाइक गिरी थी राइट साइड को, कुछ स्क्रैचेस भी पड़े हुए हैं बाइक पे। आप यहाँ पे अगर देखें तो ये स्क्रैच पड़े हुए हैं कई जगहों पर, यहाँ भी कुछ चीज़ें मिट गई हैं। इस वजह से कहा जा रहा है कि ये बाइक राइट साइड को गिरी थी, लेकिन ये इस समय देखिए बाइक लॉक है, अब अनलॉक हो गई है, वो भी इसलिए क्योंकि यहाँ पर ये जुगाड़ किया गया था इसको स्टार्ट करने के लिए इस बाइक को, ताकि आसानी से खुल सके बिना चाबी के स्टार्ट हुई, क्योंकि चाबी का यहाँ पे जो लॉक है वो यहाँ पे आप देखेंगे तो टूटा हुआ है। और ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा हो रहा है कि आखिर ये बाइक है किसकी? झांसी में असद और गुलाम को ये बाइक उपलब्ध किसने करवाई? अब बता दें कि बाइक को पता लगाने के लिए तीन चीज़ें महत्वपूर्ण होती हैं, या तो नंबर प्लेट जो कि दोनों सड़क से मिट, मिट गया है, चेसिस नंबर होता है, चेसिस नंबर भी इसका घिस दिया गया है, तीसरा होता है इंजन नंबर। ऐसा लेकिन अभी तक कहीं दिख नहीं रहा कि इंजन नंबर इसमें लिखा है या नहीं। और ऐसे में बड़ा सवाल हो जा, खड़ा हो जाता है कि आखिर कैसे ये बाइक असद और गुलाम तक पहुंची और किसने झांसी में बाइक उपलब्ध करवाई। फिलहाल एफआईआर में इसका कोई जिक्र नहीं है, लेकिन यूपी पुलिस और एसटीएफ के लिए बड़ी गुत्थी है कि आखिर ये बाइक असद और गुलाम तक कैसे पहुंची। इस बात की तफ्तीश जारी है और जल्द ही इसका खुलासा भी पुलिस कर देगी। News18 Local के लिए झांसी से शाश्वत सिंह की रिपोर्ट।